studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों यूनाइटेड नेशंस ने साफ-साफ चेतावनी दे दी है कि Gaza पट्टी में सिविल ऑर्डर पूरी तरह से कोलैप्स हो चुका है, क्योंकि आप पिक्चर्स देखोगे, ये आप देख सकते हैं यूनाइटेड नेशंस का ये रिलीफ वर्क है। बेसिकली यहाँ पर वेयर हाउसेज हैं जहां से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है जो भी मदद पहुंचाई जाती है पैलेस्टीनियन लोगों के लिए, Gaza पट्टी में रह रहे लोगों के लिए। लेकिन ये अब आप देख सकते हो, aid warehouses looted by thousands of desperate Gazans. तो यहां पर जो Gaza के लोग हैं वो अब इतना डेस्परेट हो गए हैं, उनके पास खाने के लिए नहीं बचा है, कुछ भी नहीं है। तो वहां पर डेस्परेट तरीके से जो भी उनको जहां पर मिल रहा है वो वहां से लूट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी को मैं आपको डिटेल से बताऊंगा और प्रेजेंट में क्या स्थिति है वॉर को लेकर, क्या नए अपडेट्स आए हैं वो भी हम जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, यहां पर एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसमें प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू पूरी तैयारी कराई जाए, तो हमारे जो तीन लाइव बैच दोस्तों स्टार्ट हुए हैं उसके अंदर एडमिशन लेने की कल आखिरी डेट है। यहां पर अलग-अलग वैलिडिटी के साथ सबसे कम दाम पर अगर आप लेना चाहते हैं तो हमारे, अ, वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में भी इसका लिंक, और वहां पर आपको यूज करना है कोड ANKITLIVE। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम discount मिलता है, चाहे आप कोई भी कोर्स ले लीजिए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। देखिए यहां पर यूनाइटेड नेशंस के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने वार्निंग दी है कि करंट जो सिस्टम चल रहा है इस समय Gaza पट्टी के अंदर, मतलब जिस तरीके से Gaza में किसी भी प्रकार से थोड़ा बहुत भी जो मदद पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, जो सामान है, जैसे आपको याद होगा भारत ने भी काफी सारा सामान यहां पर भेजने की कोशिश की है, वहां पर धीरे-धीरे जा रहा है, लेकिन पूरी तरह से चीजें वहां पर नहीं जा पा रही हैं। जो एड पहुंचानी है, मदद पहुंचानी है वहां के लोगों के लिए, वो नहीं जा पा रहा है। और इसी की वजह से थाउजेंड्स ऑफ पैलेस्टीनियंस जो Gaza पट्टी में रह रहे हैं, उन्होंने यूनाइटेड नेशंस का जो वेयर हाउसेज है जहां पर ये सब कुछ सामान रहता है, उनके वेयर हाउसेस को तोड़कर वो अंदर घुस गए और जो भी वहां से उनको सामान मिल रहा था तो वहां से वो लूट कर उसको ले जा रहे थे। और इसी की वजह से यूनाइटेड नेशंस बार-बार ये कह रहा है कि जो करंट सिस्टम इस समय Gaza पट्टी में चल रहा है वो पूरी तरह से फेल हो चुका है। यहां पर यह भी बताया गया कि ये सब कुछ एक्चुअली जो सेंट्रल और सदर्न Gaza है वहां पर देखने को मिल रहा है। आपको पता ही है नॉर्थ Gaza में तो बहुत हैवी फाइटिंग इस समय चल रही है हमास और यहां पर साथ ही साथ जो इजरायली फोर्सेज हैं दोनों के बीच में। तो यहां पर इजराइल ने पहले ही बोल दिया था कि नॉर्थ Gaza में जितने भी लोग हैं वो साउथ की तरफ चले जाएं। तो इस समय आपको मिडिल Gaza में और ये जो सदर्न पार्ट वाला है यहां पर ज्यादातर लोग देखने को मिलेंगे और वहीं पर कहीं ना कहीं जो वेयर हाउसेज हैं यूनाइटेड नेशंस के वो भी सेटअप किए गए हैं। लेकिन अब लोगों का सब्र टूट रहा है, उसको तोड़कर लोग अब उसके अंदर जा रहे हैं और जो भी सामान है वहां से लेने की कोशिश कर रहे हैं। ये पूरा काम मैं आपको बता दूं, यूनाइटेड नेशंस की ये जो एजेंसी है UNRWA, that is United Nations Relief and Work Authority, जो कि बिगेस्ट यूएन एजेंसी है जो कि Gaza के अंदर इस समय ऑपरेट कर रहा है, उन्होंने बताया कि जो आटा हो गया, फ्लोर हो गया, अब बेसिक सर्वाइवल जो आइटम्स हैं जैसे हाइजीन सप्लाईज हो गए, इस तरह की जितनी चीजें हैं वो बताया जा रहा है कि इन वेयर हाउसेस से लूटने की कोशिश की गई है। और ये काफी ज्यादा चिंताजनक स्थिति है क्योंकि ये दिखाता है कि Gaza पट्टी में जो सिविल ऑर्डर है वो एक तरह से कोलैप्स हो चुका है। मतलब सिविल ऑर्डर कहने का मतलब कि जिस जगह पर आप रह रहे हो, किसी देश या फिर रीजन के अंदर अगर आप रहते हैं तो एक सिस्टम वर्क करता है, चाहे वॉर का समय हो चाहे जो भी हो। अगर यहां पर वो सिस्टम कोलैप्स हो जाए तो अफरा तफरी मच जाएगी, कोई किसी की बात नहीं सुनेगा। और कुछ वैसा ही सिचुएशन है। यूनाइटेड नेशंस ने यह भी कहा कि people are scared, frustrated and desperate, और साथ ही साथ यहां पर जो भी लिमिटेड अरेंजमेंट आ रहा है वो सफिशिएंट नहीं है। मतलब जो भी थोड़ा बहुत सामान इस समय Gaza में भेजा जा रहा है वो बिल्कुल भी सफिशिएंट नहीं है। अब ऐसा क्यों, यहां पर मेजर इशू क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। देखो एक्चुअली अगर आप देखोगे प्री वॉर के समय, मतलब कि जब वॉर स्टार्ट होने के पहले सेवेंथ अक्टूबर के पहले अगर आप देखेंगे तो Gaza पट्टी में आपको पता है यहाँ पर जो राफा क्रॉसिंग है वहां से ज्यादातर सामान एक्चुअली Gaza के अंदर जाता था। मतलब कि ये Gaza में आप देख रहे हो ये जो राफा क्रॉसिंग है यहां से जाता था। तो वॉर के पहले अगर आप देखोगे तो डेली बेसिस पर एवरेज में 500 ट्रक्स एंटर किया करती थी Gaza के अंदर, क्योंकि आपको पता ही है वहां पर 2.3 मिलियन पॉपुलेशन है, 23 लाख, उसमें ज्यादातर पॉपुलेशन 50% से ज्यादा पॉपुलेशन क्या है कि एड पर निर्भर है। जब उनके पास सामान पहुंचता है तभी उनका पेट भर पाता है। तो यहां पर डेली बेसिस पर जो 500 ट्रक्स जाती थी पहले, आज के डेट में मतलब वॉर से लेकर अभी तक आपको पता ही है लगभग 23-24 दिन हो चुके हैं, अभी तक सिर्फ 84 ट्रक्स गई हैं, जहां डेली बेसिस पर 500 ट्रक्स जाया करती थी। अभी, अभी तक पिछले 22-23 दिनों से सिर्फ 84 ट्रक्स ही Gaza के अंदर एंटर कर पाया है, जो कि बिल्कुल भी सफिशिएंट नहीं है। अब इससे होता क्या है कि मान लो कुछ लोगों को थोड़ा बहुत सामान मिला और बाकी के लोग यहां पर रह गए, तो उनको गुस्सा आएगा, उनको लगेगा कि कुछ नहीं मिल रहा है, हो क्या रहा है, और यही सिचुएशन हो जाता है, ये पैनिक वाला सिचुएशन हो जाता है जब यहां पर लोग वेयर हाउसेस को तोड़कर जो पूरा सिविल ऑर्डर है वो एक तरह से खत्म होने की कोशिश हो जाती है। खैर जो भी है, यहां पर मैं आपको बता दूं लेटेस्ट अपडेट क्या है कि सिचुएशन और ज्यादा बदतर हो सकती है। मैंने आपको कल ही बताया कि जो ग्राउंड इन्वेजन है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और इजराइल और ज्यादा डीप जाता जा रहा है। मतलब धीरे धीरे करके इजराइल जो है यहां पर Gaza पट्टी के नॉर्थ साइड में और डीप जाता जा रहा है। यहां पर जो टनल्स वगैरह हैं, यहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको खत्म करने की कोशिश की जा रही है। वॉर प्लेन्स के माध्यम से बताया गया कि कल ही जो है 450 हमास के जो टारगेट्स हैं उनके ऊपर अटैक किया गया है। हमास की जो आर्म्ड विंग है उन्होंने कहा है कि हम इजरायली फोर्सेस के साथ यहां पर फाइट कर रहे हैं। तो हमास और इजरायली फोर्सेस में इस समय नॉर्थ Gaza के अंदर बहुत हैवी फाइटिंग चल रही है। कब तक चलेगा, क्या होगा, कुछ नहीं पता। फिर इसके साथ साथ यहां पर जो एक रिलीफ की खबर ये आई कि Gaza के लोगों के साथ जो कनेक्टिविटी है उसको वापस से रिस्टोर कर लिया गया। कहने का मतलब ये था कि आपको कल ही मैंने एक वीडियो बनाया था, आपको बताया था कि पूरी तरह से ब्लैकआउट हो रखा है, मतलब Gaza के लोगों का क्या सिचुएशन है, क्या हो रहा है, कुछ नहीं पता था, क्योंकि ना तो इंटरनेट सर्विसेज थी ना तो फोन की सर्विसेज। अब उसको वापस से थोड़ा बहुत रिस्टोर किया गया है ताकि लोगों के साथ कुछ हद तक कनेक्ट यहां पर किया जा सके। अब यहां पर एक और जो इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग चीज सामने आई है, देखिए आपको याद होगा सेवेंथ अक्टूबर को जब हमास ने अटैक किया था इजराइल के ऊपर, तो उस समय उन्होंने एक बहुत बड़ा आप कह सकते हो कदम यह लिया कि इजराइल से बहुत से लोगों को वो Gaza पट्टी में ले आए हॉस्टेज बनाकर, मतलब बंदी बनाकर उनको Gaza पट्टी के अंदर रखा गया है और 200 से 250 लोग हैं करीब बताया जाता है। तो अब हमास की तरफ से, हमास के जो लीडर हैं, Gaza लीडर हैं याह्या सिनवर, उनका यह बयान आया है कि पैलेस्टीनियन मिलिटेंट ग्रुप मतलब हमास रेडी है इमीडिएट प्रिजनर स्वैप के लिए। मतलब देखो एक्चुअली क्या है, एक तरफ इजराइल है, इजराइल के पास बहुत सारे पैलेस्टीनियन जो लोग हैं जो जेल के अंदर बंद हैं इजराइल के अंदर, और यहां पर अब क्या हुआ है कि हमास के पास भी बहुत सारे इजरायली और इंटरनेशनल लोग हॉस्टेज के तौर पर रखे गए हैं। तो हमास का अब यह कहना है कि हम यहां पर प्रिजनर स्वैप करने के लिए तैयार हैं। और मैं आपको बता दूं लास्ट टाइम क्या हुआ था कि एक इजरायली हॉस्टेज बनाया हुआ था हमास ने, और उसके बदले हमास ने हजार पैलेस्टीनियंस लोगों को जेल से निकलवाया था। और अभी मैं आपको बता दूं जो करंट आंकड़ा है वो ये है कि इजराइल के पास इस समय fifty two hundred, fifty two hundred Palestinians हैं जेल के अंदर बंद हैं इजरायली जेल के अंदर, जिसमें से 559 ऐसे पैलेस्टीनियंस हैं जिनको लाइफ सेंटेंसेस सर्व किया जा रहा है। तो हमास यहां पर अब यह कह रहा है कि हम चाहते हैं कि यहां पर प्रिजनर स्वैप हो। अब देखिए होगा क्या, यूजुअली हमास ये मांग करेगा कि आपके पास जितने भी लोग हैं 5200 पैलेस्टीनियंस, उन सभी को आप छोड़िए, तभी हम यहां पर जो इजरायली लोगों को होस्टेज बनाया गया है उनको हम छोड़ेंगे। तो अब डिपेंड करता है कि इजराइल इस चीज को किस तरह से देखेगा, क्या इजराइल यहां पर प्रिजनर स्वैप के लिए मानेगा या फिर जो ग्राउंड इन्वेजन है उसी के माध्यम से कोशिश करेगा कि होस्टेजेस को लाया जाए। क्योंकि इजरायली सरकार के ऊपर भी, नेतन्याहू के ऊपर भी बहुत इस समय प्रेशर है, क्योंकि इजराइल के अंदर जो फैमिलीज है ना हॉस्टेजेस की, वो प्रेशर बना रही हैं। वो उनका कहना है कि हमें अपने लोगों को चाहिए, हमारे जो फैमिली मेंबर्स हॉस्टेज बनाकर गए हैं उनको वहां से वापस लाया जाए। इसके साथ साथ एक और जो चीज हो रहा है इजराइल के ऊपर वो ये है कि इंटरनेशनल प्रेशर धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, क्योंकि मैंने आपको पहले स्टार्टिंग में भी बताया था कि जैसे जैसे इजराइल ग्राउंड इन्वेजन करेगा Gaza पट्टी में, तो वहां पर हो सकता है कि सभी का सपोर्ट ना मिले। देखो सपोर्ट इजराइल को पूरी तरह से मिला था जब हमास ने अटैक किया था सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को और बहुत सारे लोगों को बंदी बनाया था, हॉस्टेज बनाया था, तो इंटरनेशनल बहुत सारा सपोर्ट मिला था। भारत ने भी एक तरह से सपोर्ट किया था, पीएम मोदी ने भी ट्वीट करके लिखा था। लेकिन जिस तरह से अब इजराइल हमला कर रहा है Gaza पट्टी पे, जिस तरह का ह्यूमैनिटेरियन सिचुएशन आ सक आ चुका है, क्राइसिस आ चुका है, इसको देखते हुए यहाँ पर अब आप देखोगे जो कंट्रीज पहले थोड़ा सपोर्ट कर रहे थे इसराइल को, वो भी थोड़ा सा अब यहाँ पर कंसर्न होते जा रहे हैं। जहां तक ईरान की बात है, ईरान तो आपको पता है वो बार बार वार्निंग दे रहा है कि ये जो कॉन्फ्लिक्ट है वो और ज्यादा बढ़ेगा, इसी तरह का सिचुएशन रहा। इसके अलावा जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर हैं ऋषि सुनक और फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं मैक्रॉन, उन दोनों के बीच में बातचीत हुआ और उन दोनों ने यहां पर अपना जो जो कंसर्न है वो एक्सप्रेस किया और कहा कि जो भी इस समय और हो रहा है Gaza पट्टी में, इसकी वजह से जो एस्केलेशन है, जो रिस्क है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है वॉर का, और ज़्यादा ये वॉर फैलता जाएगा। अब इसके अलावा यहाँ पर नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने भी एक तरह से सहानुभूति दिखाई थी इसराइल के साथ, लेकिन अब उनका यह भी कहना है कि Gaza में जो भी कुछ इस समय सिचुएशन है वो काफ़ी ज़्यादा कैटास्ट्रॉफिक होती जा रही है, क्योंकि उनका कहना था कि इसराइल के पास राइट तो है डिफेंड करने का, लेकिन इसराइल जिस तरह से डिसप्रपोर्शनेट तरीके से वॉयलेट कर रहा है इंटरनेशनल लॉज को, ह्यूमैनिटेरियन लॉज को Gaza में, वो बिल्कुल सही नहीं है। तो अब आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा कि अब इसराइल के ऊपर इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ता जाएगा। जहां तक यूएस की बात है तो देखो यूएस सपोर्ट तो कर रहा है इसराइल को, लेकिन जब से ये ग्राउंड इन्वेजन स्टार्ट हुआ है, इसमें अब स्टेटमेंट आया है व्हाइट हाउस का कि इसराइल को Gaza के अंदर जो सिविलियंस हैं और जो हमास के टेररिस्ट हैं उन दोनों के बीच में एक तरह से डिफरेंस करना होगा। मतलब कि अगर इसराइल हमास के लोगों को मारता है तब तो ठीक है, लेकिन यहां पर जो सिविलियंस हैं उनकी अगर जाने जाएंगी तो ये थोड़ा सा चिंता का विषय हो जाएगा। और इसके साथ साथ यूएस ने एक और चीज वापस से दोहराया और वो ये कहा कि Gaza के बाद जो स्टेटस को बना हुआ था हम नहीं चाहते वैसा रहे, यहां पर टू स्टेट सोल्यूशन मतलब पैलेस्टीन भी हो और इसराइल भी हो, ये वापस से रिपीट किया गया है यूएस के द्वारा, जो कि इसराइल कभी भी एक्सेप्ट नहीं करना चाहता। तो ये अभी पर्टिकुलर सिचुएशन है, लेट्स सी आगे क्या होता है, बट आई होप कि अभी आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो ब्लू हेलमेट, कई बार आपने सुना होगा इंटरनेशनल न्यूज में, ब्लू हेलमेट इनमें से किसको कहा जाता है, ये जो स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code ANKITLIVE to get maximum discount हमारे सभी बैचेस पे। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।